लॉफिंग बुद्धा एक नहीं बल्कि बारह तरह के होते हैं। चीन में मान्यता है कि अलग अलग जगह और इच्छाओं के हिसाब से इनको रखा जाता है। कौन सा लॉफिंग बुद्धा सही है, यानी कौन सा लॉफिंग बुद्धा किस मनोकामना को पूरी करता है, आज ये हम आपको बताते हैं। दोनों हाथ ऊपर किए हुए लॉफिंग बुद्धा। अगर बिजनेस ठीक से नहीं चल रहा है या लगातार नुकसान हो रहा है, पैसों की कमी है, तो दोनों हाथ ऊपर किए हुए लाफिंग बुद्धे की मूर्ति दुकान या ऑफिस में रखें, इससे आपको बरकत मिलेगी। धन की पोटली कांधे पर टांगे हुए लॉफिंग बुद्धा किसी भी घर या ऑफिस के लिए शुभ माना जाता है। इसे रखने से पैसे से जुड़ी हर परेशानी खत्म हो जाती है। लेटा हुआ लॉफिंग बुद्धा। अगर हर काम में असफलता और दुर्भाग्य का सामना करना पड़ रहा हो तो दुकान में लेटे हुए लॉफिंग बुद्धा की मूर्ति रखना अच्छा होता है। इससे दुर्भाग्य खत्म होने लगता है। अगर जिस मूर्ति में लॉफिंग बुद्धा बच्चों के साथ बैठे दिखाई दे, वह मूर्ति संतान प्राप्ति के लिए बहुत ही शुभ मानी जाती है। इसे पति पत्नी अपने कमरे में रख सकते हैं। थैला लिए हुए लॉफिंग बुद्धा अगर दुकान या ऑफिस के मेन गेट पे रखें तो इससे इनकम बढ़ती है। ध्यान रहे कि लॉफिंग बुद्धा के पास जो थैला हो वह खाली ना हो, इस थैले में रखा सामान बाहर तक नजर आना चाहिए। ड्रैगन वाला लॉफिंग बुद्धा। घर में कोई जादू टोना करता हो या किसी की बुरी नज़र हो तो आपके घर के सदस्यों पे पड़ी हो तो ड्रैगन पर लॉफिंग बुद्धा को दुकान घर में रखना चाहिए। इससे सभी नेगेटिव इफेक्ट खत्म हो जाते हैं। ऐसा व्यक्ति जो कभी निर्णय नहीं ले पाता हो, जिसकी निर्णय क्षमता बहुत कमज़ोर हो, तो वह धातु से बने हुए हंसते हुए लॉफिंग बुद्धा की प्रतिमा अपने घर या ऑफिस में रख सकता है। इससे आपकी निर्णय क्षमता और अधिक बढ़ जाएगी। घर या दुकान में खुशहाली और समृद्धि को बढ़ाने के लिए हंसती हुई लॉफिंग बुद्धा की प्रतिमा रखनी चाहिए और इसे इस तरह रखें कि वे आने वाले मेहमान को देख रहा हो। जिस मूर्ति में लॉफिंग बुद्धा ध्यान करते हुए दिखाई दे रहे हो, ऐसी मूर्ति से घर दुकान का माहौल शांतिपूर्ण बना रहता है और वहाँ के लोगों को गुस्सा भी कम आता है। नाव पर बैठा लॉफिंग बुद्धा को ऑफिस या घर की वर्किंग वर्किंग टेबल पर रखना शुभ होता है। इससे तरक्की के रास्ते खुलते हैं। ध्यान रहे, नाव कुछ इस तरह रखी जानी चाहिए कि वो अंदर आती हुई दिखाई दे। जिस मूर्ति में लॉफिंग बुद्धा एक हाथ में सोने का सिक्का और दूसरे हाथ में पंखा लिए हुए होता है, वह मूर्ति घर दुकान में खुशहाली और सफलता लेके आती है। अगर मैं घर में कोई बीमार हो लेकिन बीमारी का पता नहीं चल पा रहा हो तो हाथ में वुल्लू लिए हुए लॉफिंग बुद्धा को बीमार व्यक्ति के तकिए के पास रखना चाहिए। जल्द ही जांच में बीमारी का पता चल जाएगा। वुलू एक प्रकार का चीनी फल है जो पीले रंग का होता है। तो दोस्तों, न्यूज़ पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।